सर 24 चुनाव का सबसे बड़ा संदेश आपकी नजर में क्या गया है मेसेज देश में देखे सबसे बड़ा मेसेज ये गया है कि ये चुनाव एक तरह से दो राहों पर खड़ा है एक तरफ बीज़ेपी के सामने बड़ा चैलेंज है कैसे सरकार बनाए और सरकार चलाए गरपन घटकी तो आगे जो डगरवार की धार पर चलने जैसा ये एक महौल और ये मौका जो इस वक्त एंडिया सरकार के सामने होगा जब एंडिया सरकार बन जाएगी फिलाल आपको बड़ी खबर बड़ा अपडेट बताते हैं आज की जो सियासी हलचल है आज का दिन बैठ इशकुमार और चंद्रबाबु नाइडू, जीतनरा मांजी और एकनाच शिंदे भी इस बैठक में शामिल होगे बीजेपी की तीसरी बार सरकार बनाने की कोशिशे तेज हैं प्रधार मंतरी मोधी के आवास पर आज एंडिया की बैठक है सीधे आपको लेकर शलेंगे हमा साड़े 11 बज़े का समय ये तेह हैं प्रधान मंतरी आवास पर ये बैठक होगी और ये कहें कि इस सरकार की ये अंतिम कैबिनेट की बैठक होगी क्योंकि अब इसी के साथ आज धन्यवाद प्रस्ताव भी हो जाएगा और अब नई सरकार के गठन का रास्ता खुलेगा कान्सल आजै कैबिनेट मंतरियों को इस बैठक में बुलाया गया है जी रुमाना अच्छा नीरच जो हैं वो हमें अपडेट दे रहे हैं जो मिनिस्टर की बैठक हो नी है उनी का रुक कर लेते हैं नीरच मैंने सवाल आपसे NDA की बैठक पर किया था आपने Council of Ministers को लेकर जवाब दिया है लेकिन NDA की बैठक जिसकी हमने Breaking चलाई है उसका अपडेट दीजे जी जी रोवाना बिल्कुल थोड़ा सा अन्फूज हो गया था NDA की बैठक साम 4 बजे बुलाई गई है प्रधान मंतरी आवास पर ये बैठक होगी NDA की जिसमें सभी जो NDA के घटक दल है वो मौझूद रहेंगे नितीश कुमार मौझूद रहेंगे चंदरबाबू नैडू मौझूद रहेंगे एकनाथ सिंदे बुजूद रहेंगे अजीद पवार की पार्टी से प्रफुल अच्छा तो ये वाली बैठक शाम में 4 बजे होनी है ठीक है तो सुभा में आप बता रहें कि सारे 11 बजे वो कांसल अफ मिनिस्टर्स की बैठक होगी और उसके बाद शाम में 4 बजे प्रधानमंतरी आवास पर जो एंडिये की बैठक होनी है जिसमें शामल होने के लिए तमाम ये एंडिये के जो सहयोगी दलों के निता हैं नितिश कुमार से लेकर चंद्रबाबु नाइडू से लेकर जीतर नामाजी से लेकर एक नाचिंदे से लेकर प्रफुल पटेल तक सभी पहुँच रहे हैं दिल्ली जैसे ही घड़ी का काटा दोपहर धाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहु साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहु पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गौन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर ABP News आपको रखे आगे